Hello guys, आपका हमारे YouTube channel Stock With Deep by ChetiLal Financial Services में फिर से स्वागत है। कीप इन्वेस्टिंग कीप ग्रोइंग। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी यहाँ पे पता लगता रहेगा। दोस्तों यहाँ पे हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं, देखिए nifty 50 के बारे में आज एक अच्छी खासी गिरावट हमें यहाँ पे आते हुए देखने को मिली है और इसके पीछे की जो सबसे बड़ी वजह है, क्या कारण है कि भाई nifty के अंदर इतनी जो है ज़बरदस्त गिरावट हमें देखने को मिली, पूरा का पूरा जो है एक यहाँ पर स्टडी डिटेल करेंगे कि जो यूएस के अंदर इन्फ्लेशन बढ़ने के जो चांसेस है और जो बढ़ रहा है बार बार, जिसका डर हमें लग रहा है, तो उसका जो असर है वो बार बार मार्केट के ऊपर दिखाई दे जाता है। बार बार जैसे ही ऊपर उठने की कोशिश करती है मार्केट, वैसे ही नीचे आ जाता है। या ये सारा कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। दूसरा, इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले Graphite India, बहुत ही अच्छी खासी ब्रेकिंग न्यूज़ हमें इसमें देखने को मिल रही है और इस शेयर के अंदर आपको आने वाले टाइम में एक अच्छा खासा रिटर्न भी कमाने का मौका मिल सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे nifty की। अगर nifty की आज की गिरावट की बात करते हैं तो देखिए लगभग ढाई परसेंट की गिरावट हमें यहाँ पे आते हुए देखने को मिली है 430 पॉइंट के आसपास की, और क्लोजिंग हुई है 15,809 पे। और देखिए ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल्स यहाँ पे बन जाते हैं। पहले भी देखिए ये लेवल बताए थे कि भाई 16,000 का बहुत ही क्रूशियस लेवल है, इससे हो सकता है कि 100-200 पॉइंट नीचे ज़रूर आ जाएगी nifty, लेकिन देखिए 16,000 बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल है। और यहाँ पे देखिए जब भी मार्केट नीचे गिरती है तो वहाँ बाइंग का मौका भी बनता है हर किसी शेयर के अंदर। अगर आज के हाई लो की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे देखने को मिलेगा पंद्रह हज़ार नौ सौ चौरासी का हाई बनाकर लो जो बनाया था nifty ने 15,775 का, और क्लोजिंग हुई है यहाँ पे 15,809 के आसपास। तो पिछले एक दो दिनों की तो देखिए जब जब तेज़ी बनी थी तो nifty ने जो है 16,800 का एक जो लेवल था वो क्रॉस करके 16,380 तक nifty गई थी। ऑलमोस्ट 500 पॉइंट की तेज़ी हमें यहाँ पे देखने को मिली थी। अगर आज की बात करते हैं तो देखिए लगभग 6 लाख करोड़ जो इन्वेस्टर्स हैं उनका जो अमाउंट है वो बहुत ज़्यादा स्लम्प हो चुका है। अगर इस तरह की जो मार्केट है पिछले कुछ टाइम से हम देखें तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न भी बना हुआ है, जो वेल्थ क्रिएशंस है जो वो सारा का सारा नीचे जा रहा है। वहीं हम बात करते हैं दोस्तों ग्लोबली, तो देखिए सेल ऑफ यहाँ पर हमें जो है एक अक्रॉस ग्लोबली मार्केट के अंदर देखने को मिल रहा है सेल ऑफ, जिससे क्या होता है कि जो इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन का जो, क्योंकि देखिए यहाँ पर दोस्तों जो फियर बना हुआ है ना वो बना हुआ है इन्फ्लेशन का। इन्फ्लेशन का जो फियर है वो इम्पैक्ट कर रहा है पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी को, और जितने भी वर्ल्ड की इकोनॉमी है या जितने भी सेक्टर्स हैं या अक्रॉस पूरी कंट्री पूरे वर्ल्ड, तो सबके सब जो इंडाइसिस है सबके अंदर एक अच्छी खासी हमें गिरावट या लोअर सर्किट्स के साथ हमें जो है कामकाज होते हुए दिखता है। चाहे वो आईटी हो, चाहे हम फाइनेंशियल से रिलेटेड बात कर लेते हैं, चाहे ऑयल गैस से रिलेटेड बात कर लेते हैं, तो देखिए यहाँ पर सब चीज़ के अंदर एक गिरावट का जो माहौल है वो बना हुआ है इन्फ्लेशन के कारण।
बड़ा कारण है दोस्तों वो है यूएस का इन्फ्लेशन। फोर्टी ईयर्स, चालीस साल में पहला बार, पहली बार इस तरह का जो है इन्फ्लेशन हमें यहाँ पे देखने को मिला है। और देखिए क्या होता है कि global market के जो लीडर होते हैं वो इंडिया के अंदर पैसा लगाते हैं, अब वहाँ से यूएस से ब्याज दरों पे उठा के, अब जब वहाँ पे ब्याज दरें जो है एक तेज़ी से जो है बढ़ा दी गई हैं तो देखिए वो सीधा सीधा अपना जो है पैसा यहाँ से निकाल रहे हैं, क्योंकि उन्हें आगे भी देना होता है। तो तो यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करते हैं यूएस की फेडरल रिजर्व बैंक की, तो देखिए उन्होंने जो है यहाँ पर बेंचमार्क जो है एक हम कह सकते हैं जो परसेंटेज ऑफ इंटरेस्ट जो बढ़ाया है वो हाफ परसेंटेज बढ़ाई है, हाफ पॉइंट से जो शिफ्ट हो गई है, मतलब जिसका टारगेट अब 0.75% जो है हो चुका है, यानी कि 0.75% से लेकर के 1% तक माना जा रहा है। यानी कि देखिए जो पहले बात की जा रही थी वो की जा रही थी सिर्फ 0.50% से, और अभी 0.50% से लेकर के जो है 1% ये जो चीज़ है बढ़ा दी गई है मार्च के महीने महीने के अंदर ही। तो देखिए इस वजह से भी ये जो अगर हम मानते हैं, देखिए ये सबसे बिगेस्ट इंक्रीज़ है 22 सालों के अंदर कि भाई इतना जो है इन्फ्लेशन यहाँ पे बढ़ाना पड़ रहा है, क्योंकि देखिए अगर इस तरह का इन्फ्लेशन नहीं बढ़ाते हैं तो देखिए जो इकोनॉमी है ना वो रिकवर नहीं कर पाएगी और महंगाई बहुत ज़्यादा आसमान छूने लगेगी। तो देखिए जो ये इन्फ्लेशन जो बढ़ रहा है तो देखिए एक परमानेंट बेंचमार्क भी नहीं है कि भाई हो सकता है कि जो हायर इन्फ्लेशन है वो एक परमानेंट भी नहीं कह रहे हैं। ये जो चीज़ है वहाँ के चेयरमैन की तरफ से भी बातें निकल के आती हैं हमारे सामने। बात करते हैं तो देखिए ये जो इन्फ्लेशन रेट है ना वो एक्सेलरेट हो गया है लगभग साढ़े आठ परसेंट के आसपास, जो हाईएस्ट माना जा रहा है 1981 के मुकाबले, यानी कि 1981 से और 2022 तक सबसे हाईएस्ट जो इन्फ्लेशन है, जो एक हम कह सकते हैं एक हाइक हुआ है जीरो परसेंट से लेकर के, तो वो एक अच्छा खासा यहाँ पर 22 सालों में भी पहले कभी नहीं होते हुए दिखाई दिया था। इसकी बात करते हैं तो उसके अंदर भी लगभग 6.5% की जो है एक तेज़ी हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। और दोस्तों यही कारण है सिर्फ कि भाई जब तक ग्लोबल इंडाइसेस ठीक नहीं होते हैं तब तक इंडिया की जो मार्केट है, या हम कह सकते हैं कि पूरी की पूरी जो global market है वो भी यहाँ पे हमें ठीक होते हुए नहीं दिखती। ये भी मतलब एक बहुत बड़ा कारण है जिससे जो है मार्केट के अंदर जैसे ही बाज़ार उठने की कोशिश करता है तो वहीं सेल ऑन राइज आ जाता है। लेकिन देखिए इस मार्केट में कई सारे मौके भी हमें मिलते हैं। जैसे हम बात करते हैं Graphite की, देखिए बहुत ज़बरदस्त शेयर है, इसकी तरफ से हमें न्यूज़ भी आते हुए देखने को मिल सकती है। अगर हम आज के ट्रेडिंग सेशन की बात कर लेते हैं तो देखिए आज गिरावट देखने को मिली लगभग सवा तीन परसेंट के आसपास की। तो देखिए ये डिप में बाय करने का मौका भी है यहाँ पर।
और अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों वन ईयर की, तो देखिए वन ईयर में लगभग 39% ये शेयर गिर चुका है। इट मीन्स 39% जो है डिस्काउंट पे अभी ये शेयर आपको अवेलेबल है। और अगर हम सिक्स मंथ के रिटर्न की बात करते हैं तो देखिए एक जो चार सौ रुपये का बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक जो है एक रेजिस्टेंस बन गया था, वो क्रॉस करने के बाद शेयर ने जो है छः सौ रुपये का लेवल भी यहाँ पे टच करने की कोशिश किया, लेकिन यहाँ पे सस्टेन नहीं हो पाया और चार सौ चौवन वापस चला गया। लगभग डेढ़ सौ पॉइंट की गिरावट हम कह सकते हैं इसके अंदर हुई है। अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे कंपनी के कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ की, तो देखिए सबसे पहली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ये कि देखिए कंपनी ने जो है यहाँ पर डिविडेंड भी अनाउंस करने की घोषणा करती है। यानी कि देखिए इसका जो रिजल्ट है वो तेईस मई को अनाउंस होने वाला है और उसी मीटिंग में जो इनकी मीटिंग भी होने वाली है उसी मीटिंग में ये जो है एक डिविडेंड भी यहाँ पर हमें देते हुए दिखाई देंगे और साथ में इस कंपनी का रिजल्ट भी यहाँ पे अनाउंस होने वाला है। तो देखिए दो दो जो चीज़ें हैं ना, दो दो चीज़ें हमें यहाँ पे होते हुए दिख रही हैं। तो देखिए ये बहुत ही अच्छी खासी हमारे लिए एक गुड न्यूज़ रहने वाली है। बात करते हैं कुछ पहले के रिजल्ट्स की, तो देखिए क्यू ऑन क्यू बेसिस पे अगर हम बात करते हैं तो दिसंबर 2020 में चार सौ निन्यानवे करोड़ की सेल, फिर पाँच सौ पैंसठ, फिर छः सौ दस, छः सौ बानवे और आठ सौ अस्सी करोड़ की सेल्स। तो ये यहाँ पे देखिए कंटिन्यू सेल्स आपको बढ़ती हुई दिखाई देती है। अगर हम बात करते हैं दोस्तों ईयर ऑन ईयर, तो देखिए मार्च 2019 में सात हज़ार आठ सौ अट्ठावन करोड़ का बिजनेस, उसके बाद मार्च 2020 में कितना ज़बरदस्त गिराव या गिरावट हमें यहाँ पे देखने को मिली है ड्यू टू कोरोना, तीन हज़ार चौरानवे करोड़, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा गिरावट हमें यहाँ पे देखने को मिली है। काफ़ी परसेंटेज वाइज बात करते हैं तो काफ़ी परसेंट में। और अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे मार्च 2021 की, तो मार्च 2021 में भी देखिए एक हम कह सकते हैं गिरावट हमें यहाँ पे दिखाई दी है। लेकिन अगर हम बात करते हैं टीटीएम बेसिस पे, तो देखिए यहाँ पर कंपनी उठती हुई हमें अच्छी दिखाई दी है, अच्छी खासी दो हज़ार सात सौ सैंतालीस करोड़ के जो है सेल्स पे कंपनी आई है। और अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की, तो देखिए जब नेट प्रॉफिट तैंतीस सौ छियानवे करोड़ के आसपास था, वहाँ से पैंतालीस आया, फिर माइनस बत्तीस और उसके बाद चार सौ चौहत्तर भी जाता हुआ दिखाई दिया है। तो देखिए यहाँ पर एक सबसे बड़ी जो गिरावट का कारण है वो ये भी था कि जो ग्रेफाइट इंडिया जो प्रोडक्ट प्रोड्यूस करती थी वो हम यहाँ पे चाइना से ले लेते थे, क्योंकि देखिए चाइना जो है बहुत ही सस्ते दामों में ये चीज़ें जो है प्रोवाइड कराता था पहले। लेकिन जब से मेक इन इंडिया की जो है एक मुहिम चालू हुई है उसके बाद जो है ग्रेफाइट इंडिया से ही सारा प्रोडक्ट हमें लेना होता है। दोस्तों प्रमोटर की, तो देखिए प्रमोटर की 65% की कंटिन्यू होल्डिंग बनी हुई है। एफ I I का 5% के आसपास स्टेक है, 10% से घटाया है। डी I I's ने अपना स्टेक यहाँ पे बढ़ाया है, 6% से 9% के आसपास किया है और पब्लिक की 20% के आसपास होल्डिंग यहाँ पे बनी हुई है।
तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छे खासे लेवल्स पे अभी हमें ये शेयर अवेलेबल है। और देखिए यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का नज़रिया रख के चल सकते हैं, यानी कि एक से तीन महीने का, तो देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे खासे रिटर्न आपको मिलने वाले हैं। अगर हम परसेंटेज वाइज बात करते हैं तो देखिए कम से कम बीस से तीस परसेंट रिटर्न आपको यहाँ से एक से तीन महीने के अंदर मिल जाएगा। और अगर आप ट्रेडर हैं तो देखिए कम से कम चार से आठ परसेंट का रिटर्न आप यहाँ पे मान के चल सकते हैं, कुछ ही दिनों में आ सकता है। कंपनी बहुत अच्छी है और रिजल्ट इसके अच्छे खासे अनाउंस होते हुए हमें यहाँ पे दिखाई देंगे। तो इस कंपनी को बिल्कुल भी ना छोड़ें, अपने रडार के ऊपर रखें। और किसी तरह का और भी कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं।